स्वागत है आप सभी का। तो लास्ट वीडियो में हमने Parts of Speech start किया था, उसके अंदर हमने देखा था कि वर्ड पहले क्या होता है, फिर फ्रेज पर आए थे। फिर आज हम देखेंगे कि Sentence क्या होता है, उसके बाद हम मेन जो है eight types of Parts of Speech पढ़ना स्टार्ट करेंगे। तो देखिए Sentence क्या होता है, a group of words with complete meaning is your sentence. जब हम वर्ड्स को कलेक्ट कर देते हैं एक साथ और वो एक आपका कंप्लीट मीनिंग बताए तो वो ही हो जाता है आपका Sentence. फ्रेज क्या होता है, लास्ट वीडियो में हमने पढ़ा था कि दो या दो से ज़्यादा जब वर्ड्स को हम क्लब कर देते हैं परंतु उनका कुछ कंप्लीट मीनिंग नहीं निकल पाता है तो वो हो जाता है आपका फ्रेज। फ्रेज जैसे राम एंड श्याम, मतलब यहाँ पर दो वर्ड, दो तीन वर्ड्स तो हैं पर इसका कोई कंप्लीट मीनिंग नहीं है। लेकिन अगर हम देखें कि Ram and Shyam are friends तो ये आपका एक Sentence हो गया क्योंकि इसका कंप्लीट मीनिंग निकल रहा है। तो सबसे पहले जानते हैं कि Sentence का स्ट्रक्चर होता क्या है, एक Sentence बनता कैसे है। देखिए Sentence की स्टार्टिंग में सबसे पहले क्या आता है, आपका सब्जेक्ट पार्ट आता है। सब्जेक्ट क्या होता है, कोई भी नाउन। नाउन क्या होता है, हमने फर्स्ट सेकंड क्लास में पढ़ा था, एक डेफिनेशन पढ़ी थी, noun is a name of a person, place या फिर थिंग। किसी व्यक्ति का, किसी जगह या किसी चीज़ का नाम होने को ही क्या कहते हैं हम, नाउन कहते हैं। तो नाउन क्या होता है, वो ही आपका सब्जेक्ट पार्ट बन जाता है किसी भी Sentence के अंदर। फिर सब्जेक्ट के साथ लगता है आपका हेल्पिंग वर्ब। हेल्पिंग वर्ब जैसे is, M, R या फिर वॉज एंड वर और विल, शैल आपका फ्यूचर टेंस में हो गया। फिर आता है आपका मेन वर्ब। मेन वर्ब जैसे क्रिया, खाना, सोना, उठना, पीना, बैठना। तो क्रिया के भी कितनी टाइप होती हैं, वन टू थ्री हमें पता है, first form of verb, second form of verb और थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब लग जाता है। हेल्पिंग वर्ब के साथ अटैच हुआ मेन वर्ब। फिर आता है आपका एंड पार्ट जो होता है Sentence का, वो होता है ऑब्जेक्ट। देखिए ऑब्जेक्ट जो होता है वो किसी भी Sentence की जो वर्ब होती है उसके द्वारा रूल किया जाता है। ऑब्जेक्ट का क्या मतलब है कि भाई Sentence का ध्येय क्या है, Sentence का मकसद क्या है। सब्जेक्ट वो बंदा होता है कि जो वर्ब को कंट्रोल कर रहा है, जो वर्ब को, क्रिया को कर रहा है, तो वो हो गया आपका सब्जेक्ट, आपके Sentence की स्टार्टिंग में आ गया। और ऑब्जेक्ट हो गया Sentence के एंड में आएगा, जो कि बताता है कि जो सब्जेक्ट है वो आखिर कर क्या रहा है, उसका करने का मकसद क्या है, तो वो हो गया आपका ऑब्जेक्ट। फॉर एग्जाम्पल हम एक Sentence देखते हैं तो इसमें क्या है कि Ram is scolding his child. तो देखिए राम जो है इसमें हमें पता चल रहा है कि सब्जेक्ट है, नाउन है, राम किसी का नाम है। इस क्या है आपका हेल्पिंग वर्ब है, is, am, are, was, were, ये आपके हेल्पिंग वर्ब हो जाते हैं। स्कोल्डिंग का क्या मतलब होता है, डांटना, तो ये हो गया आपका मेन वर्ब हो गई, क्रिया हो गई कि राम डांट रहा है अपने बच्चे को। His child क्या हो गया आपका ऑब्जेक्ट। किसको डांट रहा है, ऑब्जेक्ट को डांट रहा है, अपने बच्चे को डांट रहा है, his child. तो देखिए Parts of speech पढ़ने से पहले ना ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि हम जान ले कि लैंग्वेज के अंदर वर्ड किसे कहते हैं, फ्रेज किसको कहते हैं, Sentence किसको कहते हैं, जो कि आज हमने पढ़ा है कि Sentence की डेफिनेशन क्या होती है, Sentence एक फॉर्म कैसे किया जाता है। तो आज हमने जान लिया है कि Sentence को फॉर्म कैसे करते हैं। नेक्स्ट आने वाली वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि एट टाइप्स ऑफ आपके Parts of Speech क्या होते हैं, जिसमें से आपका नाउन एक Parts of Speech है, फिर आपका वर्ब एक Parts of Speech है, फिर आपका प्रोनाउन आता है, एडजेक्टिव आता है, कंजंक्शंस आते हैं, इंटरजेक्शंस आते हैं और दो तीन और है, तो वो हम डिटेल में जानेंगे। तब तक के लिए bye bye, take care, see you all and love you all.